साल में कुल 24 एकादसी के वरत होते हैं। हर एकादसी वरत का अपना विसेश महत्व है। इसमें सावन माज के सुकलपक्ष के एकादसी वरत की खासी महिमा है। इसे पुत्रदा एकादसी के नाम से जानते हैं। इस दिन पूझा और वरत का अपना विसेश महत्व होता है। सावन सुकलपोक्स की एकादसी दिती की शुरुवात 15 अगस्त को सुब छे बजे से होगी जो अगले दिन यानी 16 अगस्त को भोर में 5 बच का पंदर मेर्ट पर समाप्त होगा ऐसे में पुत्रदा एकादसी कवरत 15 अगस्त गुरुवार के दिन रखा जाएगा पर यह जो है 15 अगस्त दिन ब्रहस्त पतिवार के दिन पढ़ रहा है प्राता 6 बजे से यह एकादसी प्रारम होगी दूसरे दिन 5 बच के कुछ मिनट तक रहेगी और यह पुत्रदा एकादसी का बहुत बड़ा महत्त्य है पुराणों में कथा आती है कि द्वापर युग मे महिस्त्मती नामक राजय में एक महीजित नाम के राजा थे वह पुत्रहीन थे बहुत दान करते थे उनको बहुत कष्ट हुआ कि हम इतना दान करते हैं सब कुछ करते हैं लेकि मुझे संतान नहीं है तो उन्होंने प्रजा के मद्ध में ब्रामनों को बुलाया बुला करके कि अपनी बात कही तो प्रजा और ब्राह्मनों को बड़ा कश्ट हुआ यह सुन करके कि हमारे राजा को शंतान नहीं है तो प्रजा के कुछ लोग और ब्राह्मन लोग यह गए जंगल में तपश्या करने के लिए गए तो वहीं पर एक तेजों मान रिशी दिखाई दिए उन की to attache को प्रणाम करने के बाद उनसे उन्हें ने अपनी भिलासा रखए अपने बाते रखी उन्हें का ऐसी उसी बात है हमारे राजा को यह मोदें कि खान घ्रां करने धो भॉत्त लोमस रिशी ने द्यान करने के अब बतलाया हिए आपके राजा ने जो है महीजित राजा ने पूरो जन्म में एक पाप किया था जिस पाप के वज़त से उसको पुत्र नहीं भोखा रहा था उन्हों पुछा कि कौन सा पाप किया था कि पूरो जन्म में वह किसी बैश्य थे जाकर के किसी जगह एक जलासे में जल पीने जा रहे थे पी रहे थे जिस वज़े से उनको संतान की प्राप्टि नहीं में लोमस रिशी ने कहा कि उनसे कह ये किस रावण की एकादसीख जो भी ब्रत करेगा वह पुत्रदा नाम की एकादसी कही जाएगी उसके करने से उसको संतान relaxhots पुत्र तो राजा ने प्रजा के साथ और ब्राम्हणों के साथ इस ब्रत को किया इस ब्रत के प्रभाव से प्रजा ने और ब्राम्हणों ने अपने पुन्य को दिया पुन्य को देने से राजा को तेजोवान पुत्र पैदा हुआ इसलिए यह पुत्रदा नामक एका दसी कही जाती ह यह विख्वा